नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022, जिसके लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो न्यूनतम अर्हताएं क्या है सीजीटीटी प्रथम पेपर और सीजीटीटी द्वितीय पेपर में शामिल होने के लिए। तो ऑफिशियल वेबसाइट cg vyapam से ये प्राप्त किया गया नोटिफिकेशन है। और छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 हेतु मार्गदर्शिका एवं अनुदेश खंड आ, और ध्यान दें कि ये संशोधित है तो पिछला जो 2021 वाला या उससे पहले वाला था उसी को देखकर बस आप परीक्षा का फार्म ना भरें, बल्कि 2022 का जब भी नया नोटिफिकेशन आता है उसे पूरी तरह से देखें। तो देखिए, पृष्ठभूमि में निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 23 की उपधारा 1 के प्रावधानों के अनुसार कक्षा 1 से 8 में अध्यापक के रूप में नियुक्ति की पात्रता हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित न्यूनतम योग्यताओं में अकादमिक एवं व्यावसायिक योग्यता के साथ साथ प्रतिभागियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य घोषित किया गया है। इसी आधार पर राज्य द्वारा तीसरी बार छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा सीजीटीटी का आयोजन किया जा रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, तीसरी बार, ठीक है। तो अब देखते हैं कि सीजीटीटी में शामिल होने के लिए न्यूनतम अर्हताएं 2022 में क्या हैं, सीजीटीटी 2022 के लिए क्या है देखते हैं। छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने हेतु न्यूनतम अर्हताएं, तो इसमें दो पेपर होते हैं। प्रथम पेपर कक्षा 1 से 5 पात्रता हेतु, द्वितीय पेपर कक्षा 6 से 8 अध्यापन पात्रता हेतु। तो प्रारंभ प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर पर अध्यापन हेतु अलग-अलग शिक्षक पात्रता परीक्षाएं होती हैं। इन परीक्षाओं के लिए न्यूनतम अर्हताएं इस प्रकार हैं। पहला, 1 से 5 तक की कक्षाओं में अध्यापन हेतु न्यूनतम अर्हता इस परीक्षा को देने के लिए। तो यहाँ पे कई विकल्प दिया हुआ है। पहला है का, जिसमें न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे उसे कोई भी नाम से जाना जाता हो या कोई भी नाम दिया गया हो, अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो यहाँ पे उसे कोई भी नाम दिया गया हो, क्योंकि नाम अलग-अलग होता है। जैसे पहले डी एड नाम से होता था, अब देखेंगे तो डी एल एड नाम से होता है, और ये दोनों समकक्ष हैं। डी एड पहले नाम होता था सरकारी संस्थान में जो होता है, और अब डी एल एड नाम है। हालांकि सुंदरलाल शर्मा या अन्य यूनिवर्सिटी से होता है, उसमें पहले से ही डी एल एड नाम था, लेकिन अब जो ट्रेडिशनल जो गवर्नमेंट संस्थान से होता है वहाँ भी डी एल एड नाम से कोर्स को रख दिया गया है। इसमें एक चीज़ और महत्वपूर्ण है कि आप अगर अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले हैं, यानी कि फर्स्ट ईयर पास हो गए हैं, सेकेंड ईयर में रनिंग है, तो भी आप इस परीक्षा को दिला सकते हैं।
उसके बाद दूसरा है इसी में अथवा न्यूनतम 45% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे किसी नाम से जाना जाता हो जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड एवं क्रिया विधि विनियम 2002 के अनुसार हो के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। अथवा न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक बी एल एड के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले या उत्तीर्ण। तो चार वर्षीय भी होता है B B S C B Ed B A B Ed वो भी इसमें पात्र हैं अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले या उत्तीर्ण। अथवा न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष तथा शिक्षा शास्त्र विशेष शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। अथवा स्नातक तथा प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे किसी नाम से जाना जाता हो के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो जो पहला था और ये वाला जो है वो बिल्कुल सेम है। उसमें उच्चतर माध्यमिक यानी हायर सेकेंडरी पास और द्विवर्षीय डिप्लोमा, और इसमें लिखा है स्नातक तथा द्विवर्षीय डिप्लोमा। तो स्नातक के बाद भी बहुत से कैंडिडेट्स डिप्लोमा, द्विवर्षीय डिप्लोमा करते हैं। ज़रूरी नहीं सभी स्नातक के बाद बीएड ही करें, डीएड करने वाले भी कैंडिडेट्स होते हैं, इसलिए ये वाला पॉइंट भी है। आप स्नातक के बाद डीएड कर रहे हैं तो वो भी पात्र हैं। अथवा ये जो है नया है, 50% अंकों के साथ स्नातक तथा शिक्षा स्नातक के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। ये इससे पहले होने वाली परीक्षाओं में ये उल्लेख नहीं था, लेकिन इस वाले cg टीईटी 2022 में इसका उल्लेख किया गया है। और जिसने एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से शिक्षा स्नातक की उपाधि प्राप्त की है उस पर कक्षा 1 से 5 तक पढ़ाने के लिए अध्यापक के रूप में नियुक्ति हेतु विचार किया जाएगा विचार किया जाएगा। किंतु इस प्रकार अध्यापक के रूप में नियुक्त व्यक्ति को प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त होने के दो वर्ष के भीतर एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छः महीने का सेतु पाठ्यक्रम ब्रिज कोर्स करना आवश्यक होगा। तो इसे भी ध्यान दें। ये हो गया कक्षा एक से पाँच अध्यापन पात्रता हेतु न्यूनतम अर्हताएं। अब देखते हैं कक्षा छः से आठ अध्यापन हेतु न्यूनतम अर्हताएं परीक्षा के लिए। कक्षा छः से आठ तक की कक्षाओं में अध्यापन हेतु न्यूनतम अर्हता है स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे किसी नाम से जाना जाता हो कि अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाला अथवा उत्तीर्ण। तो जो स्नातक करके डीएड करते हैं, डिप्लोमा करते हैं, डीएलएड करते हैं, वो भी कक्षा छः से आठ तक की कक्षाओं में अध्यापन के लिए पात्र होते हैं। बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं इस चीज़ को लेकर के, लेकिन ये जो राष्ट्रीय स्तर का जो परिषद बना हुआ है इसमें बाकायदा ये है कि स्नातक हैं और दो दो वर्ष का आपका डिप्लोमा है, द्विवर्षीय डिप्लोमा है, चाहे किसी भी नाम से जाना जाता हो, उसको डी एड बोलो चाहे डी एल एड बोलो। पहले समय में बी टी आई भी होता था, इसी बी टी आई नाम से होता था, और अलग-अलग राज्य में अलग-अलग नाम से होता है। छत्तीसगढ़ में सामान्यतः अभी वर्तमान में डी एड डी एल एड नाम से होता है, तो देख सकते हैं।
अथवा न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक बीएड अथवा द्विवर्षीय स्नातक बीएड के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो यहाँ एक वर्षीय द्विवर्षीय भी लिखा है क्योंकि एक समय से पहले जो बीएड है वो एक वर्षीय ही होता था और एक समय के बाद से उसको द्विवर्षीय कोर्स कर दिया गया है। शायद 2015 से द्विवर्षीय कोर्स किया गया है शायद, या उससे पहले वो एक वर्षीय होता था। अथवा न्यूनतम 45 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय बीएड उत्तीर्ण अथवा द्विवर्षीय स्नातक बीएड के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण, जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड तथा क्रियाविधि विनियमों के अनुसार प्राप्त किया गया हो, अथवा न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएलएड के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। ये चार वर्षीय वही है जो बी ए बी एड होता है, बी एस सी बी एड होता है। छत्तीसगढ़ में भी ये जारी है, चल रहा है कई यूनिवर्सिटीज़ में। अथवा न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष हम चार वर्षीय B A, B S C B Ed, M B A B Ed ये सब अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। अथवा न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक तथा एक वर्षीय स्नातक बी एड विशेष शिक्षा अथवा द्विवर्षीय बी एड विशेष शिक्षा के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले अथवा उत्तीर्ण। अब इसमें कुछ नोट है, कुछ विशेष पॉइंट है, उसको भी आप आरक्षित श्रेणियों जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, एससी एसटी, अन्य पिछड़ा वर्ग, गैर क्रीमी लेयर, नॉन क्रीमी लेयर ही जो क्रीमी लेयर में आ रहे हैं उनको नहीं मिलेगा अन्य पिछड़ा वर्ग में, मतलब एक निश्चित आय के बाद वालों ओबीसी वालों को ये फ़ायदा नहीं मिलता, वो जनरल में ही माने जाते हैं। और विशेष रूप से दिव्यांग आदि के अभ्यर्थियों को अर्हक अंक में पाँच प्रतिशत अंकों तक की छूट दी जाएगी। तो जैसे पचास प्रतिशत मंगाए उसमें पाँच प्रतिशत की छूट दे दी जाएगी उनको परीक्षा में बैठने के लिए। उसके बाद दूसरा पॉइंट है अध्यापक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा डिग्री पाठ्यक्रम। इस अधिसूचना के संदर्भ में केवल राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त अध्यापक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा या डिग्री पाठ्यक्रम मान्य होगा। शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा विशेष शिक्षा या बीएड विशेष शिक्षा के लिए केवल भारतीय पुनर्वास परिषद रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम मान्य होगा। तीसरा पॉइंट है विशेष अनिवार्य प्रशिक्षण प्राप्त करना। वह व्यक्ति जिसके पास बी डी एड विशेष शिक्षा या बी एड विशेष शिक्षा की योग्यता है उसे नियुक्ति के बाद प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में एन सी टी द्वारा मान्यता प्राप्त छः माह का विशेष प्रशिक्षण प्राप्त करना होगा। चौथा है ऊपर निर्दिष्ट न्यूनतम योग्यताएं भाषा, सामाजिक अध्ययन, सामाजिक विज्ञान, गणित विज्ञान इत्यादि के शिक्षकों के लिए लागू हैं। शारीरिक शिक्षा के शिक्षकों के संबंध में एन सी टी विनियम दिनांक तीन नवंबर दो हज़ार एक समय समय पर यथा संशोधित में उल्लेखित शारीरिक शिक्षा शिक्षकों के न्यूनतम योग्यता मानदंड लागू नहीं होंगे। कला शिक्षक, शिल्प शिक्षक, गृह विज्ञान कार्य शिक्षक इत्यादि के शिक्षकों के लिए राज्य सरकार और अन्य विद्यालय प्रबंधनों द्वारा निर्धारित वर्तमान पात्रता मानदंड तब तक लागू रहेंगे जब तक एन सी टी इसे शिक्षकों के संबंध में न्यूनतम योग्यता निर्धारित करती है। तो व्यायाम शिक्षक के लिए सी जी टी की अनिवार्यता नहीं होती, इसलिए उनके लिए यहाँ पे विषय वाला कोई बात नहीं है। अगला है एन सी टी ई अधिसूचना दिनांक उनतीस जुलाई 2011 में वर्णित किसी भी अध्यापक शिक्षक पाठ्यक्रम एन सी टी ई अथवा आर सी आई द्वारा मान्यता प्राप्त जैसा भी मामला हो को करने वाला व्यक्ति सी जी टी टी में शामिल होने के पात्र होगा।
ऐसा अभ्यर्थी जिसके पास उपर्युक्त योग्यता नहीं होगी सीजी टीईटी में शामिल होने के लिए पात्र नहीं होगा। अभ्यर्थियों को आवेदन करने से पहले अपनी योग्यता के पूर्णतः संतुष्ट होना चाहिए और यदि वह दिए गए योग्यता मानदंड के अनुसार आवेदन के लिए योग्य नहीं है तो इसके लिए वह स्वयं व्यक्तिगत रूप से जिम्मेदार होगा। इस ओर ध्यान दिया जाए, यदि किसी अभ्यर्थी को सीजी टीईटी में बैठने की अनुमति दे दी गई है तो इसका अर्थ यह नहीं है कि अभ्यर्थी की पात्रता प्रमाणित हो गई है। इससे अभ्यर्थी को नियुक्ति के लिए कोई अधिकार नहीं मिलता है। पात्रता संबंधी भर्ती एजेंसी नियोक्ता प्राधिकारी द्वारा अंतिम रूप से प्रमाणित किया जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु थे जो आपको बताया गया है दोस्तों। न्यूनतम अर्हताएँ अच्छे से आप उसको देख लीजिए, उसके बाद ही ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरिए और परीक्षा दीजिए। ऐसे भी कई कैंडिडेट हैं जो बीएड या डीएड नहीं कर रहे हैं या नहीं किया है, वो भी फॉर्म भर देते हैं, लेकिन बाद में इसका कोई उपयोग नहीं होगा क्योंकि इसके लिए बीएड डीएड उत्तीर्ण या इनके अंतिम वर्ष में जो हैं वही इसे आवेदन कर सकते हैं। जो यहाँ भी बताया गया है उसके अंतर्गत वो आवेदन के लिए पात्र हैं और अन्य जो भी मांगा जाता है इसमें उनके लिए वो सब होना चाहिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाइए, बेल आइकन दबाइए। धन्यवाद।